Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा पाँच के विषय गणित का पार्ट दस, दसवां और सौवां भाग का सॉल्यूशन। इससे पहले हमने पार्ट नौ तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख रखे हैं और जिन भी विषय की आपकी एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका उपलब्ध है उनसे रिलेटेड भी हमने वीडियोस अपलोड कर रखे हैं हमारे चैनल पर। तो अगर आपने कोई भी वीडियो किसी कारणवश कोई भी मिस कर दिया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है वहाँ पर जाकर के इन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ हम देखेंगे पार्ट दस, दसवां और सौवां भाग का सॉल्यूशन। क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर। ब है, एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो यहाँ एक सेंटीमीटर में कितने होते हैं? दस मिलीमीटर। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सेंटीमीटर में बदलिए। आपको कोई आ, संख्या दे रखी है तो आपको सेंटीमीटर में बदल के लिखना है। एक मीटर पिचहत्तर सेंटीमीटर कितना हो जाएगा? एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। सौ सेंटीमीटर और पिचहत्तर सेंटीमीटर को जोड़ने पर कितना बन जाएगा? One seventy five centimetre. तीन मीटर पचपन सेंटीमीटर कितना हो जाएगा? तीन सौ तीन सौ पचपन सेंटीमीटर। चार मीटर पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा, चार सौ प्लस पाँच, चार सौ पाँच सेंटीमीटर। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फर्स्ट है, एक सेंटीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग है? तो एक बटा सौवा भाग है, क्योंकि एक एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर, तो कितना हो गया एक सेंटीमीटर? एक मीटर का एक बटा सौवा भाग। सेकंड है, पिचहत्तर सेंटीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग है? तो हो जाएगा पिचहत्तर बटा सौ बराबर हो जाएगा तीन बटा चारवा भाग। थर्ड है, पाँच सेंटीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग है? तो पाँच सेंटीमीटर एक मीटर का हो जाएगा पाँच बटा सौवा भाग। सॉल्व करेंगे तो एक बटा बीस आ जाएगा, एक बटे बीसवा भाग। और फोर्थ है, दो मिलीमीटर एक सेंटीमीटर का कौन सा भाग है? तो दो मिलीमीटर एक सेंटीमीटर का दो बटा दसवा भाग है, ठीक है, क्योंकि एक सेंटीमीटर में होते हैं दस मिलीमीटर, ठीक है। चलिए अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। ब है, दिनेश की लंबाई एक मीटर बावन सेंटीमीटर है। दो मीटर की लंबाई तक बढ़ने के लिए दिनेश को कितना और बढ़ना होगा? तो दिनेश की लंबाई है एक मीटर बावन सेंटीमीटर, एक सौ बावन सेंटीमीटर हो गई। दो मीटर और बढ़ने के लिए यानी दो मीटर तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, दो गुना सौ, दो सौ सेंटीमीटर, तो अतः दो सौ सेंटीमीटर माइनस एक सौ बावन सेंटीमीटर कर देंगे तो अड़तालीस सेंटीमीटर और बढ़ना होगा दो मीटर के लिए, की लंबाई बढ़ाने के लिए, ठीक है। दो मीटर तक की लंबाई बढ़ाने के लिए अड़तालीस सेंटीमीटर और बढ़ना होगा उसे, ठीक है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित को सेंटीमीटर में बदलिए। यहाँ पे संख्याएं दे रखी है, आपको सेंटीमीटर में बदलना है। तो तीन मिलीमीटर कितना हो जाएगा? पॉइंट तीन सेंटीमीटर, क्योंकि एक मिलीमीटर दस मिलीमीटर होते हैं एक सेंटीमीटर में, ठीक है।
पच्चीस मिलीमीटर हो जाएगा दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, एक सौ पाँच मिलीमीटर हो जाएगा दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। क्वेश्चन फिफ्थ है, दिए गए चित्र में स्केल की सहायता से मोमबत्ती एक और मोमबत्ती तीन की लंबाई नापकर उनमें अंतर ज्ञात कीजिए। तो आपको एक और तीन की लंबाई नापकर उनमें अंतर ज्ञात करना है। तो यहाँ मोमबत्ती तीन इक्वल टू है चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, मोमबत्ती एक है दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अंतर निकालेंगे four point five minus two point five कर देंगे तो यहाँ हो जाएगा दो सेंटीमीटर आपके पास में आंसर बच जाएगा। सिक्स क्वेश्चन है, पैसों को रुपए में बदलिए, नाइन्टी नाइन पैसे कितने हो गए, पॉइंट नाइन्टी नाइन रुपये। सौ पैसे में एक रुपये होता है, पिचहत्तर पैसे में हो गया पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपये, दो रुपये पचास पैसे में हो गया दो रुपये और पचास रुपये, दो रुपये और पचास पैसे मिलके हो गए दो पॉइंट पचास रुपये, ढाई रुपये। सेवेंथ क्वेश्चन है, अरुण एक साबुन खरीदता है, खरीदना चाहता है जिसकी कीमत सत्रह पॉइंट पच्चीस रुपये है। यदि अरुण के पास एक दस रुपये का सिक्का है, एक पाँच रुपये का सिक्का है तथा तीन एक एक रुपये के सिक्के हैं, उसे कितने पैसे वापस मिलेंगे? तो साबुन की कीमत है सत्रह पॉइंट पच्चीस, अरुण के पास कुल रुपए हैं दस, पाँच, पंद्रह, एक, सोलह, सत्रह, अठारह, अठारह रुपये हैं टोटल। और उनको वापस पैसे मिलेंगे, अठारह माइनस सत्रह पॉइंट पच्चीस कर देंगे तो पॉइंट पिचहत्तर पैसे उसको वापस मिल जाएंगे। एट्थ क्वेश्चन है, पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को कुछ शहरों के प्रातः पाँच बजे तापमान रिकॉर्ड किए गए। चेन्नई में मिला बाईस पॉइंट तीन, मुंबई में बीस, भोपाल में ग्यारह पॉइंट दो और श्रीनगर में मिला एक पॉइंट एक दशमलव सात। तो उपरोक्त तालिका के आधार पर निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे अधिक व सबसे कम तापमान किन शहरों का है, उनके तापमानों का अंतर। तो सबसे अधिक तो है चेन्नई और सबसे कम है श्रीनगर। इनके तापमानों का अंतर निकालना है, बाईस पॉइंट तीन में से एक पॉइंट सात को घटा देंगे तो आंसर मिल जाएगा आपके पास में बीस पॉइंट छः। अब नेक्स्ट बै देखेंगे, श्रीनगर के तापमान से मुंबई का तापमान कितना अधिक है। तो श्रीनगर का तापमान है एक दशमलव सात और मुंबई का तापमान है बीस दशमलव शून्य। ठीक है, तो यहाँ अंतर कितना निकलेगा तो आपको देखना है, बीस में से वन पॉइंट सेवन को घटा देंगे तो निकल जाएगा eighteen point three degree centigrade अधिक है। तो मुंबई का तापमान कितना अधिक है, एटीन दशमलव थ्री डिग्री सेंटीग्रेड। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नांकित चित्र में हर खाना चित्र का एक बटा सौ भाग है। चित्र के आधार पर निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए है, इस प्रकार से छायांकित भाग पूरे चित्र का कौन सा भाग है? तो यहाँ देखते हैं, इस प्रकार का जो छायांकित भाग है दी गई आ, शेप का, तो यहाँ निकल जाएगा बारह बटा सौवा भाग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर टोटल कितने खन हैं आपको देखना है। One two three four five six seven eight nine ten, three ten है। और यहाँ पर जो ब्लॉक्स दे रखे हैं row one two three four five six seven eight nine ten. तो इस तरह से आपको काउंटिंग करके निकालना है इसे। समझ के लिए आपको यहाँ पर दे रखा है, जो आपका पृष्ठ क्रमांक 140 है वो भी देख लेना है। तो इस प्रकार से छायांकित भाग के पूरे क्षेत्र का कौन सा भाग निकल जाएगा, बारह बटा सौवा भाग। ब है इस प्रकार से छायांकित भाग पूरे चित्र का कौन सा भाग है, तो यहाँ निकालेंगे जब हम तो पूरे चित्र का कौन सा भाग आ जाएगा, पंद्रह बटा सौवा भाग। नेक्स्ट है इस प्रकार से छायांकित भाग पूरे चित्र का कौन सा भाग है, तो निकलेगा तेईस बटा सौवा भाग। सत्ताईस बटा सौ इस प्रकार का भाग पूरे चित्र का कौन सा भाग है, तो यहाँ सत्ताईस बटा सौ इस प्रकार का पूरा जो चित्र है कौन सा भाग है, तो यहाँ हम ड्रॉ कर देंगे इस चित्र की, ठीक है। और कौन सा भाग निकलेगा, पॉइंट सत्ताईसवा भाग, दशमलव सत्ताईसवा भाग। अब भाग किस प्रकार से छायांकित है, ये जो भाग है ये किस प्रकार से छायांकित है तो वो भी ड्रॉ कर देंगे, ठीक है, इस प्रकार से छायांकित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ है, निम्नांकित सारणी को पूरा कीजिए। तो आपको एक सारणी दे रखी है, इसे पूरा करना है। एक बटा चार रुपया है, पच्चीस पैसा है, तो कितने रुपए हो गए, पॉइंट पच्चीस रुपये। तो इसी तरह से आपको आगे लिंक निकालने हैं। एक बटा बीस रुपया पाँच पैसे कितना हो गए, पॉइंट जीरो पाँच रुपये। तीन बटा दस रुपये कितने हो गए, तीस पैसे, पॉइंट तीन जीरो रुपये। पिचहत्तर बटा सौ रुपया पिचहत्तर पैसा कितना हो गया, पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपया। सेवन बाई हंड्रेड रुपया जो कि क्या होगा, सेवन पैसे, जो कि कितने रुपये का कितना भाग हो गया, पॉइंट जीरो सात रुपया। तीन बटा पाँच रुपया के क्या हो गया, साठ पैसे, तो यहाँ कितने निकल गए, पॉइंट छः रुपये, ठीक है। तो इस तरह से कंप्लीट होता है आपका एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका की जो पाठ टेन है, चैप्टर टेन है, दसवां और सौवां भाग। इसी तरह हम आगे की लेसन्स के और भी वीडियो देखते रहेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियो जो आपकी कक्षा से रिलेट है वो भी देखते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।